Hello friends, welcome to my channel kitchen and decor. जब भी नया कुकर परचेज करना होता है तो सबको सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन ये पेश आती है कि कौन सा कुकर परचेज करना चाहिए, इनर लिड खरीदें या फिर आउटर लिड खरीदें। आज हम आपके लिए रिव्यू करने वाले हैं इंडिया के दो जाने माने ब्रांड प्रेस्टीज के इनर लिड कुकर को और स्टॉल के आउटर लिड कुकर को। जो साइज आज हमने लिया है वो है प्रेस्टीज का दो लीटर का साइज और स्टॉल का 1.3 लीटर का साइज। साइज हमने छोटे लिए हैं। अगर आपकी फैमिली छोटी है, एक या दो लोगों की है, आप सिंगल रहते हैं, घर में छोटा बच्चा है, तो दोनों कुकर आपके काम के हैं। जो सा भी कुकर आपको अच्छा लगता है आप इसे परचेज कर सकते हैं। साइजेस इसमें और भी आते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे मैंने प्रेस्टीज का दो लीटर दिखाया, इसमें तीन भी आता है, इसमें साढ़े तीन भी आता है, इसमें पाँच भी आता है। उसी तरह इसमें भी वन पॉइंट थ्री के अलावा दो लीटर भी आता है, तीन लीटर भी आता है, पाँच लीटर भी आता है। जो सा भी साइज आप परचेज करना चाहते हैं आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। हम सब साइज के बाय लिंक्स इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड करा देते हैं, जहां से आप बहुत अच्छे डिस्काउंट से इसको परचेज कर सकते हैं। इस वक्त वैसे ही बहुत अच्छे डिस्काउंट चल रहे हैं दोनों ही ब्रांड्स के ऊपर। चलिए हम अपने रिव्यू पे वापस आते हैं। जैसे कि हम बात कर रहे थे कि हम आज दो कुकर्स के बारे में रिव्यू करने वाले हैं, प्रेस्टीज का इनर लिड का कुकर और स्टॉल का आउटर लिड का कुकर। शुरू करते हैं प्रेस्टीज के इनर लिड के कुकर से। जैसे कि आप देख सकते हैं इसका जो लिड है ये थोड़ा सा डिफरेंट है नॉर्मल लिड के मुकाबले। प्रेस्टीज के जो कुकर्स हैं ये स्वच्छ सीरीज में आते हैं। स्वच्छ मतलब सफाई। जब भी आप कुकिंग करते हैं, आप दाल वगैरह से बनाते हैं, राजमा बनाते हैं, छोला बनाते हैं, जिसमें लिक्विड ज़्यादा होता है, पानी ज़्यादा होता है, तो कई बार पानी की कंटेंट ज़्यादा होने की वजह से यहाँ से लीकेज होती है। पानी के साथ साथ, स्टीम के साथ साथ आपका फूड कंटेंट भी विसल के रास्ते से बाहर आ जाता है, जिससे आपका कुक टॉप या आपका इंडक्शन खराब होने के चांसेस रहते हैं। प्रेस्टीज ने इस बात का ध्यान रखते हुए अपना जो लिड है, जो इसके लिड जितने भी साइज के लिड डिजाइन कर रहे हैं, हल्का सा डेप्थ दिया है, थोड़ा सा डीप बना दिया, जिससे क्या होगा जब भी आपका एक्स्ट्रा फूड कंटेंट बाहर आएगा वो यहीं पे रुक जाएगा, आपके नीचे कुक टॉप पे नहीं जाएगा, जिससे आपकी सफाई बनी रहेगी, स्वच्छता बनी रहेगी। लिड की बात करते हैं और मटेरियल की बात करते हैं तो पूरा स्टेनलेस स्टील का कुकर है, दोनों ही कुकर का स्टेनलेस स्टील के ही हैं। ये है थ्री जीरो फोर गेट का स्टेनलेस स्टील, प्रेस्टीज ने जो बनाया है three zero four grade, three zero four grade का स्टेनलेस स्टील है, जो कुकिंग के लिए सबसे बेहतर माना जाता है। लिड की बात हम कर रहे थे तो इसमें इन्होंने स्टे कूल विसल दी है। जब भी विसल गर्म होती है, उठती है और आपको उसको दबाना होता है तो आपको टच करते हुए गर्म बिल्कुल नहीं लगेगा। आप यहाँ देख सकते हैं हार्ड आयरनाइज का हैंडल होता है। जितने भी इनर लिड के कुकर्स आते हैं उसमें यहाँ जो हैंडल दिया होता है वो हार्ड आयरनाइज्ड का होता है और हल्का सा प्ले होता है ताकि इसको आराम से बंद किया जा सके। कुकर पे हम आते हैं तो कुकर की लुक आप देख सकते हैं। अंदर से आपको कुकर मिलता है मैट फिनिश का, जो कि थ्री जीरो फोर गेट का स्टेनलेस स्टील है। मैट फिनिश का फायदा यह रहता है कि इसमें आपको कुकिंग में आसानी रहती है, सफाई में आसानी रहती है, स्टील के मेटल स्पून वगैरह से स्क्रैच नहीं पड़ते, बाहर की तरफ से आपको ग्लॉसी फिनिश मिलती है। और अब बात करते हैं इसके बेस की। जी हाँ, ये होता है अल्फा बेस, जिसे हम ट्राईप्लाई बेस या फिर सैंडविच बॉटम भी कहते हैं। इसमें क्या होता है, ये एक अलग से बेस लगाया जाता है। इसे ट्राईप्लाई कहने का मकसद ये होता है कि ये स्टील बीच बाहर भी स्टील और अंदर से एनकैप्सूल्ड एल्यूमिनियम। इससे क्या होता है कि आपका बेस हैवी हो जाता है, यूनिफॉर्म हीटिंग मिलती है आपको। आप जब भी आप इसमें हल्की सी गैस लगाएंगे तो आपका पूरा कुकर एक बार में गर्म होगा। इससे ये होगा कि आपका कुकर सब तरह के कुकटॉप पे कंपैटिबल हो जाता है, plus gas, induction, halogen, ceramic सब पे बिल्कुल कंफर्टेबली इसको आप यूज कर सकते हैं। इसके फायदे ये रहते हैं, जब भी आपको कोई भी पानी वाली जिसमें आपका वाटर कंटेंट ज़्यादा लगता है, फॉर एग्जांपल आपको राजमा बनाने हैं, आपको छोले बनाने हैं, आपको दाल बनानी है, जिसमें आपको वाटर कंटेंट ज़्यादा लगता है, तो हम आपको एडवाइस करेंगे कि आप इनर लिड का कुकर ही कंसिडर करें, क्योंकि सेफ्टी के लिहाज से सेफ्टी के लिहाज से हमेशा इनर लिड के कुकर ही बेहतर रहते हैं। अब हम बात कर लेते हैं अपने अगले कुकर यानी आउटर लिड कुकर के बारे में। इतनी सारी खूबियां इनर लिड कुकर में होगी तो आउटर लिड कुकर में क्या खूबियां हैं। चलिए, जैसे कि मैं आपको पहले बता दूं, ये कुकर था 304 गेट का स्टेनलेस स्टील और इसका बेस ट्राईप्लाई था, लेकिन यहाँ स्टॉल ने पूरा कुकर ही ट्राईप्लाई में बनाया है। जी हाँ, सबसे पहले तो मटेरियल में ही बाजी मार गया ये। इन्होंने मटेरियल पूरा का पूरा कुकर ही ट्राईप्लाई बना दिया, अंदर से स्टील, बाहर से स्टील और बीच में एनकैप्सूल एल्यूमिनियम। पूरा कुकर इस मटेरियल में है, कोई बेस इन्होंने अलग से नहीं लगाया है। बीच में एनकैप्सूल एल्यूमिनियम होने की वजह से आपको कुकर पूरा एक बार में गर्म होता है, खाने का टेस्ट चेंज नहीं होता, पूरी तरह से हाइजीनिक कुकिंग होती है दोनों ही कुकर्स में। आप स्टील के कुकर्स में कुकिंग करते वक्त इस बात को लेकर बिल्कुल निश्चिंत रह सकते हैं कि किसी भी तरह से आपकी कुकिंग में किसी तरह की कॉम्प्रोमाइजिंग नहीं होने वाली एज पॉइंट ऑफ क्वालिटी के बारे में और आ, किस किस क्या कहते हैं कि टेस्ट वगैरह चेंज नहीं होता। और दूसरी चीज़, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इनर लिड में हैंडल होते हैं मेटल के ऊपर होता है बैकलाइट हैंडल, लेकिन आउटर लिड में पूरा हैंडल बैकलाइट में ही दिया जाता है। और और जैसे कि मैंने आपको उसमें ये बताया था कि इनर लिड के अंदर आप वाटर कंटेंट इसमें ज़्यादा होता है, जैसे वाटर कंटेंट ज़्यादा होता है तो उसके लिए आप इनर लिड कंसिडर करें। अगर आप सूखी सब्जी बनाना चाहते हैं, ओपन कुकिंग करना चाहते हैं, सेपरेटर्स यूज़ करना चाहते हैं, जैसे कि आपको इडली मेकर यूज़ करना है, आपको वेजिटेबल स्टीमर यूज़ करना है, आपको ढोकला यूज़ करना है, तो आप आउटर लिड के कुकर को ही कंसिडर कीजिए, क्योंकि इसमें आपको open surface as compare to inner lid ज़्यादा मिल जाता है। क्लीनिंग में आसानी, हाथ चलाने में आसानी, सूखी सब्जी जिसमें वाटर कंटेंट कम लगता है, ओपन कुकिंग करने में आसानी, तो उस लिहाज से आपका आउटलेट का कुकर उस पर्पज से बेहतर रहता है as compare to inlet. Safety के लिहाज से यह भी बुरा नहीं होता, क्योंकि दोनों ही कुकर आईएसआई मार्क है और ओपन कुकिंग में आउटलेट हमेशा इनलेट से ज़्यादा बाजी मारता है। और एक चीज़ होती है कि जो हमारे आउटलेट के कुकर्स होते हैं ये डिश वॉशर सेफ होते हैं, जबकि इनलेट के कुकर डिश वॉशर में नहीं जाते हैं। इसमें भी आप देख सकते हैं स्टे कूल विसल दी हुई है, जब भी आपकी विसल ऊपर होगी आपको टच करना होगा तो ये आराम से इसको आप टच कर सकते हैं। अब आपको डिसाइड करना है कि आपके घर में किस तरह की चीज़ें बनती हैं, कौन सा कुकर आपके लिए आपके हिसाब से ज़्यादा बेहतर रहेगा, कौन सा साइज़ आप परचेज करना चाहते हैं। हमने आपको छोटे साइजेस दिखाए हैं, अगर आपको साइज बड़े लेना चाहते हैं तीन लीटर का, पाँच लीटर का, तो जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि इन सब के बाय लिंक्स हमने इसी नीचे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिए हैं, जहां से आप बहुत अच्छे डिस्काउंट के साथ इनके कोई भी साइज आप परचेज कर सकते हैं। अब ये आपका डिसाइड है कि आप कौन सा साइज आपके हिसाब से बेटर रहेगा। चाहे फिर आपको मैं ब्रीफ कर देता हूं कि दोनों में क्या डिफरेंस देते हैं। पहली चीज कि दोनों ही स्टेनलेस स्टील के अंदर है। ये होता है 304 ग्रेड का स्टेनलेस स्टील, इस ये पूरा ट्राई प्लाई के अंदर होता है। ट्राई प्लाई में होता है, बाहर अंदर की तरफ से 304 ग्रेड का स्टेनलेस स्टील होता है, बाहर 430 ग्रेड का स्टेनलेस स्टील होता है। ट्राई प्लाई का material as compare to stainless steel better रहता है। सेफ्टी के लिहाज से इनर लिड कुकर ज्यादा बेहतर होते हैं as compare to outer lid. तीसरी चीज इसमें ये होता है, इसमें आप ओपन ओपन कुकिंग इतनी कंफर्टेबली नहीं कर सकते, लेकिन आउटर लिड में आप कर सकते हैं। ये डिश वॉशर सेफ नहीं होता, ये डिश वॉशर सेफ होता है। ये सैंडविच बॉटम में आता है, ये पूरा कुकर ही ट्राई प्लाई में होता है। ट्राई प्लाई से बहुत रेवोल्यूशनरी मटेरियल है। आप इसमें कढ़ाइयाँ ले लीजिए, इसमें आप पैन से लीजिए, इसमें आप टॉप ले लीजिए, सब चीज़ें बहुत अच्छी चल रही हैं। अब ये आपका पर्सनल डिसीजन है कि आप कौन सी चीज़ अपने कुकिंग अपने किचन में ऐड करना चाहते हैं। उम्मीद करते हैं कि हमारी दी हुई जानकारी आपके काम आएगी और जब भी आपको नया कुकर परचेज करना होगा तो आप ये सारे पॉइंट्स ध्यान रखेंगे और एक अच्छी चीज़ खरीदेंगे। इसी तरह की नई नई चीज़ों की जानकारी के लिए आप इस चीज़ों को हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much, keep watching and supporting my channel. Thank you so much.